Hello my dear students, welcome to my channel English with MANISH NEMA। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि HCL टेक्नोलॉजीज जो IT कंपनी है वो हमारे भारत की कंपनी है और इसका पूरा नाम है हिंदुस्तान कंप्यूटर लिमिटेड। तो ये कंपनी क्या करती है कि आफ्टर ट्वेल्थ बच्चों को ठीक नौकरी या जॉब उपलब्ध कराती है। जो बच्चे ट्वेल्थ कंप्लीट कर चुके हैं 2023 में, और ऐसे बच्चे जो क्लास ट्वेल्थ में अपीयर हो रहे हैं, मतलब परीक्षा दे दे चुके हैं इस बार, उनके लिए जॉब HCL टेक्नोलॉजीज जो है वो जॉब उपलब्ध कराती है। HCL टेक्नोलॉजी जो है ये one of the leading technology company है इंडिया की। तो आइए जानते हैं कि क्लास ट्वेल्थ के बाद आप कैसे इस जॉब के लिए अप्लाई करेंगे, क्या आपको मिलेगा, ये सारी चीजें जानने के लिए चलते हैं हम वीडियो में आगे। तो सबसे पहले जान लीजिए कि इस <clears throat> जॉब के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे और कौन कर सकते हैं। Students who have passed class 12th board exams in 2023 और अपीयरिंग इन 2024, ऐसे स्टूडेंट जो 2023 में क्लास ट्वेल्थ पास कर चुके हैं और जो अभी 2024 का एग्जाम दे चुके हैं या दे रहे हैं, वो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए मैथमेटिक्स और business mathematics is mandatory with minimum 65% marks. तो आपको आपकी मार्कशीट में मैथमेटिक्स यानी क्लास ट्वेल्थ आपका गणित विषय से होना चाहिए या बिजनेस मैथमेटिक्स होती है, कॉमर्स में ये सब्जेक्ट होता है, कुछ बच्चे बिजनेस मैथमेटिक्स लेकर पढ़ाई करते हैं, तो ये दोनों अनिवार्य है इसके लिए। और इसमें आपकी परसेंटेज मध्य प्रदेश राज्य के लिए 65 मार्क्स होने चाहिए, ये मैंडेटरी है। चलिए जानते हैं कि आपको इस जॉब से कितनी सैलरी मिलेगी और आपको क्या करना पड़ेगा। क्वेश्चन है, will the candidate get any stipend while undergoing the Tech Bee HCL early career program? तो क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या कैंडिडेट को कुछ, अ, ट्रेनिंग के दौरान वजीफा मिलेगा। तो मैं आपको बता दूँ, जैसे ही आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे आपका कैट यानी HCL CAT का एग्जाम होगा। अगर आप उस एग्जाम में निकल जाते हैं तो फिर आपको एक साल की ट्रेनिंग यानी 12 महीने की ट्रेनिंग दी जाएगी। उस दौरान आपको दस हजार रुपए महीने ठीक स्टिपेंड के रूप में दिए जाएँगे, दस हजार रुपए आपको एक्सपेंसेस के लिए दिए जाएँगे। फिर, फिर आपका क्या होगा जब आप इस ट्रेनिंग को पूरा कर लेंगे? After the successful completion of the training, candidates will receive a starting salary of 1.70 lakh digital process support and 2.20 lakh IT services per annum. तो आपको लगभग एक लाख सत्तर हजार या दो लाख बीस हजार एनम यानी पर ईयर सैलरी मिलेगी। ठीक है, आप इसका भाग दे देंगे आप बारह में, तो आपको महीने की सैलरी करीब चालीस पैंतालीस हजार रुपए मिलने लगेगी जब आप इसका ट्रेनिंग कोर्स कंप्लीट कर लेंगे। और सक्सेसफुल ट्रेनिंग कोर्स कंप्लीट होने के बाद आपको IT HCL technology आपको जॉब प्रोवाइड करेगी, एक प्रोफे-, एक आपको टाइटल देगी एक पोस्ट का, और उसके लिए आपको 1.70 लाख या 2.20 लाख पर एनम आपकी सैलरी होगी। अब what are the benefits candidate get after the successful completion of the program? Candidates will get a job with HCL Tech as a developer. आपकी जो नौकरी का पद होगा वो होगा डेवलपर के रूप में, टेस्टर के रूप में, या सपोर्ट के रूप में, या मेंटेनेंस या एग्जीक्यूटिव के रूप में। Relevant job certification from the best in class training centre, और आपको सर्टिफिकेशन भी मिलेगा। Health and life insurance benefits भी मिलेंगे। Opportunity to pursue work integrated higher education from VITS Pilani and IIM Nagpur, IIT Kottayam, MIT University Online, KL University of Sastra University. All other benefits that a regular employee get post employment. तो आप इस ट्रेनिंग को कंप्लीट करने का जब जॉब में आ जाएंगे तो आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप आगे की पढ़ाई हायर एजुकेशन इन यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं जो आपको कंपनी ही कराएगी। ठीक, और अन्य बेनिफिट्स भी आपको मिलेंगे। क्लियर है? चलिए अब हम आगे देखते हैं कि आपको कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन करना है और आपकी तैयारी कैसे होगी। स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा भी अब इन परीक्षार्थियों को जो HCL Tech BEE में रजिस्टर्ड हो रहे हैं, जो एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं, उनकी सुविधा के लिए भी क्लासेस ऑनलाइन जल्द ही चालू की जाएंगी, जिसका प्रॉपर नोटिफिकेशन आपको दिया जाएगा, जिसमें आपको इंग्लिश साथ साथ जो रीजनिंग है वो आपको पढ़ाई जाएगी। आगे जानते हैं, अब आपको क्वेश्चन के माध्यम से हम सारी चीजों को समझाते हैं। What is the eligibility for Tech Bee HCL early program? तो HCL का जो टेक बी प्रोग्राम है, job program, job offered program है, उसके लिए आपको एलिजिबिलिटी क्या होती है? तो minimum qualifying class twelfth marks across the board, सारे जो बोर्ड है हमारे देश के उनके लिए सारे अलग-अलग पैमाने तय किए गए हैं। हमने यहाँ 65% आसाम, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, केरला और मध्य प्रदेश, हम मध्य प्रदेश में हैं तो 65 मार्क्स हमें मैंडेटरी यानी अनिवार्य रूप से लाने होंगे क्लास ट्वेल्थ में, और जो ला चुके हैं अगर वो उनके 65 मार्क्स हैं वही इसमें अप्लाई करेंगे।
Mathematics, business mathematics is mandatory with minimum 60% marks for IT roles only. तो आईटी के अगर सेक्टर में आप जा रहे हैं इस कंपनी में तो उसमें आपको, ठीक है, 60% मार्क्स मैथ में होने ही चाहिए। A resident of India who has successfully passed class 12th board exam in 2023 और अपीयरिंग इन 2024। ऐसे भारतीय, भारत के निवासी बच्चे जो छात्र हैं वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिनने क्लास ट्वेल्थ 2023 में पास कर लिया है या वो 2024 में ये क्लास ट्वेल्थ में परीक्षा दे चुके हैं या दे रहे हैं। What is the selection process for this exam? तो पूछा गया है कि इसके लिए क्या करना होगा, कैसे सिलेक्शन होगा। The selection for this training and hiring program is purely on merit basis. Candidates are invited to appear for an online career aptitude test. Those who clear the test would appear for Versant test post that an interview discussion, after which HCL Technology will issue letter of interest or offer letter. इस प्रशिक्षण और भर्ती कार्यक्रम के लिए चयन विशुद्ध रूप से योग्यता के आधार पर है। उम्मीदवारों को एक ऑनलाइन करियर एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए उपस्थित होने के लिए आमंत्रित किया जाता है, जो पूरी तरह ऑनलाइन होता है। जो लोग टेस्ट क्लियर करते हैं वे वर्सेंट टेस्ट के लिए उपस्थित होंगे। ये वर्सेंट टेस्ट क्या होता है? वर्सेंट टेस्ट का मतलब होता है आपकी जो चारों स्किल है लैंग्वेज की, ठीक, वो स्पीकिंग है, राइटिंग है, लिसनिंग है और रीडिंग है। ये चारों स्किल आपकी चेक की जाती हैं टेस्ट के माध्यम से विभिन्न प्रकार के प्रश्नों से। उसके बाद एक साक्षात्कार होगा आपका, वो भी इंग्लिश में होगा और आपका कम्युनिकेशन स्किल चेक किया जाएगा, जिसके बाद HCL Tech letter of interest या ऑफर लेटर जारी करेगा। ये सिलेक्शन प्रोसेस का मैंने आपको एक, अ, पीपीटी के माध्यम से बताया। सबसे पहले आपको क्या करना, रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लिंक को क्लिक करके जाकर रजिस्ट्रेशन करेंगे और सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करेंगे। EmailID आप उसमें जब इंसर्ट करेंगे तो सारी आपका कम्युनिकेशन और पत्राचार ईमेल आईडी, EmailID के माध्यम से होगा। सारे मैसेजेस वहीं आएंगे, सारे आपकी बातें जो एचसीएल आपको बताएगा वो सब वहीं आएगा। जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो रजिस्ट्रेशन करने के उपरांत आपको फॉर्म भरना होगा। फॉर्म भरने के बाद आपका एक टेस्ट आयोजित होगा, HCL CAT test. ठीक है, कैट का मतलब है करियर एप्टीट्यूड टेस्ट। तो ये टेस्ट क्या होगा? Basic career aptitude test consisting of quantitative and logical reasoning. इसमें quanti-, quantitative and logical reasoning के क्वेश्चन आएंगे। एक ऑनलाइन पेपर होगा, उसको आपको देना होगा।
फिर आपका एक बर्सन टेस्ट होगा to test to check language skills, मैंने भी बताया था आपको, इंक्लूडिंग स्पोकन इंग्लिश। इंग्लिश इसमें बहुत ज़रूरी है। ये वीडियो मेरे बनाने का मकसद यही है कि आप इंग्लिश को बहुत अच्छे से पढ़ें, उसको सीख लें। जरूरी नहीं मेरे चैनल से पढ़ें, आप जिस भी सोर्स का इस्तेमाल करें, इंग्लिश को बहुत अच्छे से अच्छा कमांड उस पर ले लें, तो आप इस जॉब के लिए निश्चित रूप से, निश्चित रूप से सफल हो जाएंगे। इसके बाद आपका एक इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू आप फेस टू फेस इंटरेक्शन या वन ऑन वन इंटरेक्शन होगा with HCL Tech selection committee to prove you your matter. तो आपको एक इंटरव्यू का सामना करना पड़ेगा, साक्षात्कार देना पड़ेगा और आप इस आधार पर चयनित किए जाएंगे। आगे देखते हैं। Is there any fees for online HCL CAT exam? क्या इस कैट एग्जाम के लिए कोई फीस होती है? No, there will not be any fee to appear for the online HCL CAT. Question आता है, what are the dates for online HCL CAT exam? इसकी डेट क्या होगी एग्जाम की? You will receive an email on your registered email ID for the test, test dates on how to schedule your online exam. The registrations are new open for 2020 class 12 pass outs. तो अभी आप वेबसाइट पे जाएंगे तो आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा आपके, अ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। What is the language of HCL CAT entrance exam and where will the test be conducted? बच्चों के द्वारा पूछा जाता है कि इसकी लैंग्वेज क्या होगी टेस्ट की और ये कहाँ कंडक्ट होगा। The exam is conducted online in English across all states in India. Bharat के सभी राज्यों में ये कंडक्ट के, कंडक्ट किया जाता है ऑनलाइन टेस्ट और इसका पूरी भाषा इंग्लिश ही होती है, इंग्लिश में ही ये टेस्ट होगा। When will the admit card for HCL CAT exam will be released? आपका एडमिशन कार्ड कब आएगा जब आप इसका फॉर्म भर देंगे। You will be able to generate your own admit card once you schedule your exam at the Tech-Bee portal. Please wait for an official communication on your registered email ID on how to go about doing the same. तो आप जैसे ही आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तो <clears throat> आपकी EmailID पर सारी चीज़ें आएंगी, एडमिट कार्ड आएगा, डेट आएगा और आप उस अनुसार अपना काम करेंगे। क्वेश्चन है, what is the syllabus of the exam and sample questions asked in HCL CAT exam? HCL CAT का एग्जाम जो होता है उसमें कौन-कौन सा, अ, सिलेबस में क्या-क्या होगा, उसमें सैंपल क्वेश्चंस कैसे आएंगे बताता हूँ। Okay, HCL CAT is an online assessment test designed to check your aptitude in areas of quantitative reasoning, mathematics, logical reasoning and English language. तो आपको सिलेबस में क्या-क्या होगा हम आगे आपको दिखाते हैं। ये मैंने इस प्रकार का, अ, एक पीपीटी बनाया है। HCL Tech-Bee 2024 syllabus. The general section wise syllabus of the HCL Tech-Bee 2024 examination is given below. पहला आपको वर्बल रीजनिंग पूछी जाएगी जिसमें क्रिटिकल रीडिंग होगी, पैराग्राफ फॉर्मिंग होगी, सेंटेंस कंप्लीशन होगा, सेंटेंस करेक्शन होगा। क्वांटिटेटिव रीजनिंग होगी जिसमें एरिथमेटिक, अलजेब्रा, ज्योमेट्री और स्टैटिक्स, इंटरप्रेटिंग क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन होगी। लॉजिकल रीजनिंग होगी यानी तर्क शक्ति होगी। और इस प्रकार से इसमें जो आपको पूछा जाएगा वो deductive and non verbal reasoning आएगी, ऑड एलिमेंट्स आएंगे, एनालिटिकल पजल्स आएंगी, स्पेशल, अ, विजुअलाइजेशंस आएंगे, स्पेशल, सॉरी, स्पेशल विजुअलाइजेशंस आएंगे, मैकेनिकल रीजनिंग आएगी और परस्पेक्टिव टॉकिंग आपको आएगी। तो इतनी चीजें आपको सिलेबस में दी जाएंगी। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप। HCL Tech-Bee 2024 exam का पैटर्न क्या होगा, तो ये पैटर्न दिया है। As you can see in the exam pattern, candidates have to clear the HCL CAT exam in order to get selected for HCL Tech-Bee. The HCL CAT exam pattern 2020 is as elaborated below. तो सेक्शन आपके जो होंगे पेपर में वो होंगे लॉजिकल रीजनिंग के, verbal and non verbal reasoning का होगा और तीसरा सेक्शन होगा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का। तो इसमें नंबर कितने मिलेंगे, लॉजिकल रीजनिंग में आपके क्वेश्चन होंगे 40, वर्बल और नॉन वर्बल रीजनिंग में 36 क्वेश्चन होंगे और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 36 क्वेश्चन होंगे। ऐसे टोटल 112 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे और उन पर जो मार्क्स होंगे वो दिए गए हैं। 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के होंगे, 36 क्वेश्चंस 36 मार्क्स के होंगे और 36 36 के होंगे, मतलब सिंगल मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। टोटल 112 मार्क्स के आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो ये रहा आपका पैटर्न, ये रहा आपका सिलेबस और अब आपकी बारी आती है कि आपको फॉर्म कैसे भरना है। तो फॉर्म भरने के लिए मैं आपको जैसे ही साइट बताऊंगा तो उस साइट पर ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा। इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को आप फिल करेंगे तो आप अपनी EmailID में सारे कम्युनिकेशन जो करेगा HCL Tech-Bee वो आपको वहां पर मिल जाएंगे और वहां एप्लीकेशन फॉर्म भी आएगा रजिस्ट्रेशन के उपरांत, तो आप एप्लीकेशन फॉर्म भी भरेंगे। ध्यान दीजिए, इस जॉब जो है, इस जॉब के लिए आपको मैथमेटिक्स क्लास ट्वेल्थ में जरूरी है या बिजनेस मैथमेटिक्स जो कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं, अगर बिजनेस मैथमेटिक्स उनका सब्जेक्ट है, वे अपीयर हो रहे हैं 2024 में या पास्ड आउट है 2023, उनके लिए ये प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम से संबंधित तैयारी के लिए, इस परीक्षा की तैयारी के लिए आपको हम जो है वो वीडियो के माध्यम से सारी तैयारी मैं कोशिश करूंगा कि आप तक पहुंचाऊंगा, इंग्लिश की और रीजनिंग की भी। हमारे स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा भी अब इन परीक्षार्थियों को जो HCL TECH BEE में रजिस्टर्ड हो रहे हैं, जो एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं, उनकी सुविधा के लिए भी क्लासेस ऑनलाइन जल्द ही चालू की जाएंगी, जिसका प्रॉपर नोटिफिकेशन आपको दिया जाएगा, जिसमें आपको इंग्लिश साथ साथ जो रीजनिंग है वो आपको पढ़ाई जाएगी। धन्यवाद।